UTTAR PRADESH का कोई भी बड़ा मुद्दा हो उस पर सिर्फ कांग्रेस पार्टी खड़ी रही है। बिना हमारे इस सरकार को नहीं हटाया जा सकता है जो मौजूदा अलोकतांत्रिक सरकार है। क्षेत्रीय दल जो पूर्व में सत्ता में भी रहे हैं वो अपने ऐसी कमरे से निकले ही नहीं। मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी ये बताए सबसे पहले कि वो लोकतंत्र में विश्वास रखती है या लाठी तंत्र में विश्वास रखती है। जनता का सैलाब चलता है तो बड़ी-बड़ी सरकारें उस सैलाब में बह जाती हैं। सबको लोकतंत्र में चुनाव लड़ने का अधिकार है, सौ ही क्यों। किसान इस देश का अन्नदाता है और अन्नदाता का सम्मान जो नहीं करेगा किसान उसे उखाड़ फेंकेगा। सीए का आंदोलन चल रहा था, हमारी बहनों के ऊपर ठंड में पानी डाल देती थी पुलिस। ऐसे समय में वो शिखर सम्मेलन में भाग लेने आए थे, लेकिन पांच मिनट के लिए घंटा घर के आंदोलन में क्यों नहीं गए? कि आंसुओं का सौदा कौन कर रहा है और उनके आंसुओं का सही हक देने की हिम्मत कौन रखता है? वो सिर्फ कांग्रेस रखती है। देश लोकतंत्र से चलेगा, लाठी से नहीं चलेगा।
कांग्रेस माइनॉरिटी सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष इमरान प्रतापगढ़ी हमारे बीच मौजूद हैं। आज हम उनसे बात करते हैं तमाम मुद्दों को लेकर। कल वो यहाँ पर आए और माइनॉरिटी के लोगों से बात की और उन लोगों को तमाम सलाहें दी, नसीहतें दी। आज उनसे हम बात करते हैं उन्हीं मुद्दों को लेकर। सर, क्या लगता है आपको कि जिस तरह से UTTAR PRADESH का सिनेरियो बन रहा है, माहौल बन रहा है, कांग्रेस पार्टी अपने आप को कहाँ पर पाती है?
देखिए, कांग्रेस पार्टी UTTAR PRADESH का सबसे मजबूत विपक्षी दल है। हमने पिछले तीन साल में, साढ़े तीन साल में यह साबित किया है कि UTTAR PRADESH का कोई भी बड़ा मुद्दा हो उस पर सिर्फ कांग्रेस पार्टी खड़ी रही है। क्षेत्रीय दल जो पूर्व में सत्ता में भी रहे हैं वो अपने ऐसी कमरे से निकले ही नहीं। तो जाहिर सी बात है कि हम सबसे बड़ा विकल्प हैं और हम प्रदेश की जनता को आने वाले कुछ महीनों में यह समझाने में कामयाब रहेंगे कि बिना हमारे इस सरकार को नहीं हटाया जा सकता है जो मौजूदा अलोकतांत्रिक सरकार है।
सर, दूसरी बात यह है कि किसानों को लेकर आप समर्थन की बात कर रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लगातार चेतावनी दी जा रही है, कार्टून बनाए जा रहे हैं कि बक्कल तार लेंगे उनके, और दूसरी चीज़ आज ये बोला कि किसानों का सम्मान है लेकिन उपद्रवियों के लिए लाठी तैयार है। इस तरह के जो है वो तमाम चीज़ें पेश की जा रही हैं जनता के सामने कि यूपी मत आना, क्योंकि यूपी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं इस वक्त।
मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी ये बताए सबसे पहले कि वो लोकतंत्र में विश्वास रखती है या लाठी तंत्र में विश्वास रखती है। वो UTTAR PRADESH को एक लोकतांत्रिक प्रदेश रखना चाहती है या पुलिस स्टेट बनाना चाहती है, ये वो पहले बताए। अगर लोकतंत्र में किसान अपने हक के लिए आंदोलन कर रहे हैं तो आप ये कहेंगे कि हम कार्टून बना करके आप, आपकी ऐसी तैसी कर देंगे, आपको बर्बाद कर देंगे, हमारी लाठी तैयार है। अगर आप बक्कल तारने की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हम UTTAR PRADESH में आने नहीं देंगे, तो UTTAR PRADESH की सरकार बताए कि अभी मुजफ्फरनगर में लाखों लाख किसान आए, आपने उनका क्या कर लिया, आप उनको रोक पाए? जब जनता का सैलाब चलता है तो बड़ी-बड़ी सरकारें उस सैलाब में बह जाती हैं, मगरूर तानाशाह बह जाते हैं। ये बात UTTAR PRADESH की सरकार को समझना पड़ेगा। किसान है तो हिंदुस्तान है।
किसान इस देश का अन्नदाता है और अन्नदाता का सम्मान जो नहीं करेगा, किसान उसे उखाड़ फेंकेगा और ये आने वाले तीन चार महीनों में साबित भी हो जाएगा।
माइनॉरिटी की आप बात कर रहे हैं, आज असदुद्दीन ओवैसी Lucknow आए थे और उन्होंने साफ किया कि हम 100 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। आ, तमाम बातें भी उन्होंने कही, अतीक अहमद के परिवार को शामिल भी कराया और कहा कि मुसलमानों के हुकूक हम दिला के रहेंगे। अयोध्या से आज वो शुरुआत करने जा रहे हैं।
हाँ, मैंने भी सुना कि वो अयोध्या से शुरुआत कर रहे हैं। मैं तो उम्मीद लगाए बैठा था कि वो देवा शरीफ से शुरुआत करेंगे, लेकिन वो अयोध्या से शुरुआत कर रहे हैं। तो UTTAR PRADEsh की आवाम को समझना चाहिए कि अयोध्या से शुरुआत करने पे फायदा किसका है। ये UTTAR PRADEsh के अकलियतों के लोग तय करें कि फायदा किसका है। सब समझ रहे हैं फायदा किसका है। वो सौ सीटों पे लड़ें, तेलंगाना में आठ सीट पर लड़ते हैं, यहाँ आकर के सौ सीट पे लड़ें, जहां उनका कोई आ, संगठन नहीं है, जहां वो पिछले साठ सत्तर साल से काम कर रहे हैं, वहां आठ सीट पे लड़ते हैं, यहाँ सौ सीट पे लड़ेंगे। बंगाल भी लड़ने गए थे, अभी कर्नाटक के नगर निगम के चुनाव भी लड़ने गए थे, बड़ा अच्छा परिणाम आया है, उनसे पता कर लीजिए। सबको लोकतंत्र में चुनाव लड़ने का अधिकार है। सौ ही क्यों, पूरे पे लड़िए, चार सौ पे लड़िए। रामदास अठावले भी लड़ रहे हैं, मांझी भी लड़ रहे हैं, साहनी भी लड़ रहे हैं, आप भी लड़िए, स्वागत है। लेकिन जब आप चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं जहां आपका कोई संगठनात्मक ढांचा नहीं और अयोध्या से शुरुआत कर रहे हैं, तो फिर बातें बड़ी बड़ी मत करिए कि हम अकलियतों को हुकूक दिलाने आए। अकलियतों के UTTAR PRADEsh के किसी भी मसले पे आप खड़े हुए कहां नजर आए? UTTAR PRADEsh में जब इसी Lucknow में आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, जब सीए का आंदोलन चल रहा था, हमारी बहनों के ऊपर ठंड में पानी डाल देती थी पुलिस, ऐसे समय में वो शिखर सम्मेलन में भाग लेने आए थे, लेकिन पांच मिनट के लिए घंटा घर के आंदोलन में क्यों नहीं गए? मैं गया था। वो उसी दिल्ली में संसद सत्र में शामिल रहे, लेकिन एक बार भी शाहीन बाग के आंदोलन में दो मिनट के लिए नहीं गए। मैं तीन बार गया था। अकलियत अब यह समझने लगी है कि टीवी पर बात करने वाले कौन से नेता हैं और जमीन पर उतर करके उनका साथ देने वाले नेता कौन है। प्रियंका जी सीए एनआरसी में मारे गए एक एक परिवार के घर तक गई हैं, उनकी माओ के उन्होंने आंसू पोंछे हैं। ऐसे में अकलियत समझती है कि उनके आंसुओं का सौदा कौन कर रहा है और उनके आंसुओं का सही हक देने की हिम्मत कौन रखता है। वो सिर्फ कांग्रेस रखती है।
तो क्या मान लिया जाए कि ओवैसी जो है वो भारतीय जनता पार्टी से मिले हुए हैं?
<laughs> ये मेरे मानने से नहीं होगा, ये तो बंगाल ने साबित कर दिया मान करके। UTTAR PRADEsh भी मान ही लेगा, आज नहीं तो कल मानेगा।
भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत के लिए कोई संदेश आपकी जबान से शायराना अंदाज?
देखिए, मैं UTTAR PRADEsh की भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत से कहना चाहता हूं कि दिल बड़ा करिए।
आप जब एक डंडे से, एक लाठी से सबको हाँकना शुरू करते हैं तो आप बहुत सारे बड़े ऐतिहासिक तथ्यों को नकारते हैं। जब आप मंचों पे खड़े होकर के सारे मुगलों को बुरा कहते हैं तो आप ये भूल जाते हैं कि इस देश में अंग्रेजों के खिलाफ प्रथम स्वतंत्रता संग्राम आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर की कयादत में लड़ा गया था और उनके पीछे इस देश के तमाम आंदोलनकारी जंग आजादी में उनके पीछे खड़े थे। इसलिए अपना दिल बड़ा करिए। देश लोकतंत्र से चलेगा, लाठी से नहीं चलेगा, भीड़ तंत्र से नहीं चलेगा, पुलिस से नहीं चलेगा, लोकतंत्र से चलेगा, जनता से चलेगा। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार को भी मानना पड़ेगा।
बातचीत के लिए शुक्रिया। आप सुन रहे थे इमरान प्रतापगढ़ी को। इन्होंने साफ किया कि UTTAR PRADESH में माइनॉरिटी यानी अकलियत जो है वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के साथ आने जा रही है और UTTAR PRADESH में योगी आदित्यनाथ की सरकार है और सरकार लाठी से नहीं चलाई जाती बल्कि लोकतंत्र से चलाई जाती है। कैमरामैन अरशद के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, Lucknow.